Hello student, S N professional classes से मैं hemant gupta आज आपके लिए लेके आऊँ बेटा आपका business statistics का जो आने वाला एग्जामिनेशन है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ important क्वेश्चन, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपको एग्जाम में जाने से पहले अवश्य देखने चाहिए। उसी कड़ी में चलिए स्टार्ट करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के संकलन को। तो स्टूडेंट्स, इसमें क्वेश्चन पूछ रहा है मिसिंग फ्रीक्वेंसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। अक्सर एग्जामिनेशन में देखा गया है कुछ मिसिंग फ्रीक्वेंसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए जानते हैं इस क्वेश्चन में हमारे से क्या रिक्वायरमेंट है। हमारे से कह रहा है इफ arithmetic mean is 28, यदि समांतर माध्य 28 है, एक दी हुई सीरीज है, तो उसमें एक तो अज्ञात आवर्ती हमें ज्ञात करनी है, find missing frequency and then median of the series later. एक सीरीज दी हुई है और इसके अंदर एक मिसिंग फ्रीक्वेंसी दी हुई है स्टूडेंट्स। तो सबसे पहले हमारे को मिसिंग फ्रीक्वेंसी ज्ञात करनी है और फिर उसके बाद हमारे को मीडियन कैलकुलेट करना है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्या क्वेश्चन है जो कि आज के सेशन में हम करेंगे आपसे डिस्कस, वो हमारा, अ, क्वार्टाइल चैप्टर से संबंधित है। तो इसके अंदर क्या कह रहा है, मीन निम्नलिखित समंकों से अंतर चतुर्थक विस्तार और शतमक विस्तार ज्ञात कीजिए। इंटर क्वार्टाइल रेंज और परसेंटाइल रेंज हमारे को कैलकुलेट करनी है। तो इसके अंदर हमारे को एक तो परसेंटाइल का रिवीजन हो जाएगा, एक हमारा क्वार्टाइल का रिवीजन हो जाएगा टॉपिक का। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा स्टूडेंट्स, एक समूह के 80 श्रमिकों की औसत मजदूरी 50 रुपए थी, परंतु बाद में यह ज्ञात हुआ कि दो श्रमिकों की मजदूरी 32 और 41 रुपए पड़ लिया गया था, जबकि उनकी मजदूरी 23 और 14 रुपए थी। अब आप उनकी सही मजदूरी ज्ञात करें। कुछ मिस-, गलत डाटा ले लिया, उसका सही डाटा क्या है उसकी इंफॉर्मेशन दी हुई है और सही मजदूरी ज्ञात करनी है। तो कुछ इस प्रकार का क्वेश्चन है। ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जो हमें लगते हैं। एक इसी प्रकार से, अ, क्वेश्चन है हमारा इंपीरिकल मोड की कैलकुलेशन करने के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है। यदि मोड बराबर mean minus question mark mean minus median दिया हुआ है तो क्वेश्चन मार्क की जगह हमारे को वैल्यू बतानी है। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत बार एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। तो चलिए स्टूडेंट्स जानते हैं इन क्वेश्चन का, सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन था हमारा वो था, एक सीरीज दी हुई है और इसके अंदर मिसिंग फ्रीक्वेंसी है और मिसिंग फ्रीक्वेंसी के बाद हमारे को मीडियन कैलकुलेट करना था। तो जब स्टूडेंट्स इस प्रकार के क्वेश्चन में जो इन्फॉर्मेशन दी है सबसे पहले उसी को लेते हैं। हमारे को क्वेश्चन में कह रहा है यदि एक सीरीज का arithmetic mean 28 है तो सबसे पहले यानी कि हमारे को इस फॉर्मूले का arithmetic mean का यूज करते हुए दी हुई डाटा को आगे फॉलो करना है। तो क्या कह रहा है कि मीन, मीन किसी सीरीज का 28 दिया हुआ है। तो बेटा सबसे पहले हमारे को पता होना चाहिए मीन का फॉर्मूला क्या है। मीन को रिप्रेजेंट करते हैं एक्स बार से और इसका फॉर्मूला है sigma F X upon N. तो इसका यूज कैसे करेंगे, तो सबसे पहले जो हमारे को डेटा दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंगली क्लास इंटरवल दिया हुआ है और आपको फ्रीक्वेंसी दी हुई है और उसके अंदर एक मिसिंग फ्रीक्वेंसी दी हुई है। मिसिंग फ्रीक्वेंसी को हमने ए एज्यूम कर लिया है। जब भी बेटा क्लास इंटरवल दिया हुआ हो तो जो पहली वैल्यू है इसको एल वन बोलते हैं और दूसरी वैल्यू को हम एल टू बोलते हैं। तो ध्यान रखेंगे जब एक्स की कैलकुलेशन करनी होगी क्लास इंटरवल से तो L one plus L two upon two करते हैं। तो यहाँ पे जीरो प्लस दस डिवाइड बाई टू करेंगे तो हमारा एक्स आ जाएगा, मिड वैल्यू बोलते हैं जिसको हम, पाँच आ जाएगा। ऐसे ही दस से बीस में दस लोअर वैल्यू और बीस अपर वैल्यू, एल वन दस एल टू बीस डिवाइड बाई टू, दस प्लस बीस तीस डिवाइड बाई टू पंद्रह। तो यहाँ पे हमारा जो मिडिल वैल्यू आ जाएगी पंद्रह, ये एक्स आ जाएगा। यहाँ पे देख रहे हैं बेटा क्लास इंटरवल जो है हमारा सेम डिफरेंस पे है, तो इसी प्रकार दस दस के डिफरेंस से ही हमारी मिड वैल्यू आ जाएगी पाँच पंद्रह पच्चीस पैंतीस पैंतालीस। फ्रीक्वेंसी आपको क्वेश्चन में दी हुई है। फॉर्मूला था मीन निकालने का sigma F X upon N. तो एफ एक्स कैलकुलेट करेंगे, एक्स और एफ की मल्टीप्लाई करेंगे। अब हम एक्स और मल्टीप्लाई की, एक्स और एफ की मल्टीप्लाई करेंगे तो एफ एक्स आ जाएगा। इस एफ एक्स को हम जोड़ लेंगे तो जोड़ने के बाद क्या आ जाएगा सिग्मा एफ एक्स, और फ्रीक्वेंसी का टोटल करते हैं तो वो हमारा एन कहलाता है, एन की वैल्यू आ जाएगी। अब मीन हमारा फॉर्मूला था मीन बराबर sigma F X upon N, इसका यूज करते हुए मिसिंग वैल्यू जो कि ए थी हमारी स्टूडेंट्स ए, इस ए की वैल्यू कैलकुलेट होकर आ जाएगी। आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं 43।
ए की वैल्यू क्या आ गई हमारी बेटा? 43 कैलकुलेट करने के बाद। अब इसको एन की वैल्यू में पुट कर देंगे। एन था हमारा 74 प्लस ए, यहाँ पे ए की वैल्यू आई थी 43, तो एन की वैल्यू आ गई टोटल 117। अब हम इस सीरीज को दोबारा से अपडेट करेंगे बेटा। क्लास इंटरवल दिया हुआ है, मिड वैल्यू निकल गई, फ्रीक्वेंसी निकल गई, जो मिसिंग वैल्यू थी वहाँ पे हमने मिसिंग वैल्यू रख दी। अब क्वेश्चन में हमारे से रिक्वायरमेंट थी मीडियन की वैल्यू पूछ रहा था, तो मीडियन की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे? मीडियन की वैल्यू निकालने के लिए जो फॉर्मूला है मीडियन का क्लास इंटरवल वाले केस में L one plus I upon F into M minus C होता है बेटा। एल वन जिस रेंज में आएगा मीडियन नंबर उसकी लोअर वैल्यू, आई हमारा डिफरेंस कहलाता है एल वन और एल टू का डिफरेंस, एफ जो उसकी फ्रीक्वेंसी है, स्मॉल एम मीडियन नंबर को रिप्रेजेंट करता है, और सी जो हमारी रेंज आई उससे ठीक पहली क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी की वैल्यू। तो चलिए देखते हैं मीडियन कैलकुलेट करने के सबसे पहले हमारे को स्मॉल एम यानी कि मीडियन वैल्यू चाहिए, और मीडियन वैल्यू कैसे निकलती है क्लास इंटरवल वाले केस में, N upon twoth term, N by two we term. N कितना आया था टोटल 117, 117 को 2 से भाग करेंगे तो अट्ठावन पॉइंट पाँचवीं आइटम, अट्ठावन पॉइंट पाँचवीं आइटम किस में आएगी, ये अट्ठावन पॉइंट पाँच हम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में देखेंगे जो कि 100 के अंदर आएगी, 100 के बिटवीन आएगी, किसके आएगी 100 के बिटवीन, ठीक है। तो इसके सामने वाली फ्रीक्वेंसी ले लेंगे बेटा, इसमें एल वन कितना हो जाएगा 30 लोअर वैल्यू, डिफरेंस 30 और 40 के बीच में डिफरेंस कितना है 10 का, और फ्रीक्वेंसी कौन सी है हमारी इसकी पैंतालीस, सॉरी फोर्टी थ्री, तैंतालीस, ये ले लिया। मीडियन नंबर यहाँ कैलकुलेट करके आया था 58.5, और जो रेंज आई उससे ठीक पहली जो सी एफ होगी वो आएगा, सी का मतलब। तो इसके जरिए हम सॉल्यूशन निकाल लेंगे। तो मीडियन की जो वैल्यू निकल के आई वो हमारी निकल के आई 30.35, ये हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा बेटा रे क्वार्टाइल और परसेंटाइल से संबंधित। तो इसके अंदर हमारे से पूछ रहा था find out inter quartile range और परसेंटाइल रेंज। तो बेटा इंटर क्वार्टाइल रेंज को हम रिप्रेजेंट करते हैं आई क्यू रेंज से, और इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है Q three minus Q one. और बेटा परसेंटाइल रेंज का जो फॉर्मूला होता है वो होता है हमारा P ninety minus P ten. तो यानी कि हमारे को एक तो पी नाइन्टी कैलकुलेट करना है और पी टेन कैलकुलेट करना है, और इंटर क्वार्टाइल से निकल के आ जाएगा हमारा Q three minus Q one यानी कि क्यू थ्री और क्यू वन की वैल्यू निकल जाएगी। क्यू वन की वैल्यू कैसे निकलती है, एन बाई फोर्थ टर्म, और क्यू वन नंबर निकल के आएगा कैसे, एन बाई फोर्थ टर्म, और क्यू वन कैसे कैलकुलेट आएगा, जो हमें मीडियन का फॉर्मूला लगाया था सेम वैसे ही होगा, बस वहाँ पे हम मीडियन नंबर लेते हैं, यहाँ पे हम क्यू वन नंबर लेंगे। क्यू वन को रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल क्यू से, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे L one plus I upon F into Q one minus C, तो ऐसे निकलेगा क्यू वन। और जब बेटा हमारे को क्यू थ्री कैलकुलेट करना होगा तो ध्यान रखेंगे क्या करना होगा हमारे को, जो जैसे हमने क्यू वन कैलकुलेट किया इसमें क्या करेंगे, मल्टीप्लाई थ्री और कर देंगे, मल्टीप्लाई थ्री, ठीक है। चलिए अभी आगे क्वेश्चन करते हैं तो उसमें आपको और क्लियर हो जाएगा। ऐसे ही जब हम पी टेन और पी नाइन्टी कैलकुलेट करेंगे तो क्या होगा, पी परसेंटाइल, परसेंटेज की साउंड निकलती है तो परसेंटेज में सौ से डिवाइड करते हैं, और क्वार्टाइल क्वार्टर साल में चार होते हैं तो चार से डिवाइड करते हैं एन को। एन बाई फोर्थ आइटम करेंगे तो क्यू वन नंबर आ जाएगा। पी निकालना है तो एन बाई टेंथ टर्म आ जाएगी। पी टेन निकालना है तो N by hundred multiply by ten कर देंगे तो पी टेन नंबर आ जाएगा, ठीक है। और पी टेन की वैल्यू कैसे निकलेगी, same formula L one plus I upon F, यहाँ पे पी टेन नंबर आ जाएगा। चेंज कहाँ पर हो रहा है, यहाँ पर हो रहा है, P ten number minus C, बाकी सब स्टेप सेम है। तो बेटा यहाँ पे हमारे को क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, एक तो इस साल दिए हुए हैं जीरो से बीस, बीस से चालीस, चालीस से साठ, साठ से सत्तर, है ना, सी आई भी कह सकते हो इसको, क्लास इंटरवल दिया है जीरो से बीस, बीस से चालीस, चालीस से साठ, साठ से अस्सी, अस्सी से सौ, और इनकी फ्रीक्वेंसी दी हुई है चार, दस, पंद्रह, बीस, ग्यारह। तो इससे हमारे को इंटर क्वार्टाइल रेंज और परसेंटाइल रेंज निकालनी है। इंटर क्वार्टाइल रेंज का फॉर्मूला है Q three minus Q one और परसेंटाइल रेंज का फॉर्मूला है P ninety minus P ten. फॉर्मूले हमने आपसे डिस्कस कर लिए हैं, तो अब इनसे कैलकुलेशन देखते हैं। तो बेटा एक तो डेटा दिया हुआ है आपको साल का, फ्रीक्वेंसी दी हुई है, इससे हमारे को क्या निकालनी है, सी एफ की कैलकुलेशन करनी है। सी एफ कैसे निकलेगा, फ्रीक्वेंसी सेम आ जाएगी पहली, फिर उसमें जोड़ते हुए चले जाएंगे, चार प्लस दस चौदह, चौदह प्लस पंद्रह उनतीस, उनतीस प्लस बीस उनचास, उनचास प्लस ग्यारह साठ। एन बरा एन जो है एफ फ्रीक्वेंसी का टोटल क्या कहलाएगा, वो एन कहलाएगा। अब पी टेन नंबर कैलकुलेट करना है, एन बाई हंड्रेड करेंगे एन बाई हंड्रेड करेंगे तो परसेंटाइल आएगा, टेन निकालना है तो टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये वैल्यू आ गई सिक्स्थ आइटम, ठीक है, सिक्स्थ आइटम। और सी हमारा कौन सी सी एफ में रिप्रेजेंट करेगा, ये हमारा चौदह के अंदर शामिल होगा। और एफ क्या हो जाएगा दस और एल वन क्या हो जाएगा ट्वेंटी। तो फॉर्मूला क्या था पी टेन कैलकुलेट करने के लिए, L one plus I upon F into P ten number minus C. L आ गया हमारा बीस, आई हो गया एल वन और एल टू का डिफरेंस, चालीस में से बीस गए बीस, एफ फ्रीक्वेंसी हो गई दस, पी टेन नंबर कैलकुलेट किया था हमने सिक्स, और माइनस सी जो रेंज आई उससे ठीक पहली सी एफ चार। तो कैलकुलेशन करके हमारा पी टेन की वैल्यू आ गई चौबीस। इसी प्रकार बेटा पी नाइन्टी की वैल्यू निकाल लेंगे, और परसेंटाइल रेंज का फॉर्मूला था P ninety minus P ten, तो यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी हमारी sixty five point zero nine percentile range का आंसर। चलिए अब इंटर क्वार्टाइल रेंज का देखते हैं। इंटर क्वार्टाइल रेंज में हमारे को Q three minus Q one करना था, तो क्यू वन की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, एन बाई फोर्थ आइटम और एन की वैल्यू क्या थी sixty, sixty by four, fifteenth item, fifteen represent करेगा हमारा इस रेंज में। क्यू वन, क्यू वन की क्वार्टाइल वन की जो वैल्यू कैलकुलेट होगी क्लास इंटरवल वाले केस में, उसका formula L one plus I upon F into Q minus C. L one आ गया हमारा फोर्टी, आई हो गया L two minus L one, इसमें एल टू हमारा सिक्सटी है और एल वन फोर्टी है, तो दोनों का डिफरेंस क्या हो जाएगा बीस। एफ फ्रीक्वेंसी हो जाएगी पंद्रह, क्यू वन नंबर फिफ्टीन और सी रेंज से ठीक पहली सी एफ चौदह, ये आ जाएगी हमारी। तो इसको सॉल्यूशन कर लेंगे तो क्यू वन आ जाएगा हमारा forty one point four three. Same pattern पर हमने क्यू थ्री की भी वैल्यू निकाल लेंगे, ये हमने कैलकुलेशन ऑलरेडी की हुई है, आप इसको अच्छे से चेक कर लेंगे। फॉर्मूला इंटर क्वार्टाइल रेंज का फॉर्मूला है Q three minus Q one, Q one Q three आया कैलकुलेट होके सेवेंटी सिक्स और क्यू वन आया था forty one point three three. तो इस प्रकार इंटर क्वार्टाइल रेंज का जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा थर्टी फोर पॉइंट सिक्स सेवन। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा एक समूह के 80 श्रमिकों की औसत मजदूरी, 80 श्रमिकों की औसत मजदूरी पचास रुपये थी। ये हमारा कंबाइंड मीन से संबंधित क्वेश्चन है। ठीक है बेटा, चलिए अब आगे क्या कह रहा है, परंतु बाद में यह मालूम हुआ कि दो श्रमिकों की मजदूरी बत्तीस रुपये और इकतालीस रुपये पढ़ लिया गया, यानी कि ये जो डेटा है वो बत्तीस और इकतालीस को लेकर निकाला गया है। अब हमारे को इस गलती को ठीक करते हुए ठीक क्या करना है, बत्तीस और इकतालीस के स्थान पे जो उनकी मजदूरी है वो तेईस और चौदह रुपये लेनी है। इसके आधार पे हमारे को सही कैलकुलेशन करनी। तो चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं। अब जब हमारे को क्वेश्चन में कह रहा है कि 80 श्रमिकों की औसत मजदूरी पचास रुपये थी, तो ये तो कंबाइंड मीन आपका निकल के आया बेटा। इसके अंदर जो मीन दिया हुआ है वो पचास है और एन कितना है अस्सी। ठीक है, एक्स बार कैसे निकालेंगे, एक समूह का अस्सी श्रमिकों की औसत मजदूरी पचास है, एक्स बार आपको पचास दिया गया है, ठीक है, और एन दिया हुआ है अस्सी। तो बेटा हम जानते हैं एक्स बार यानी कि मीन क्या होगा, एक्स बार बराबर सिग्मा एक्स अपॉन एन से कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पे हमारे को क्या रिप्रेजेंट करेंगे, इस इक्वेशन को हम कैसे लिख सकते हैं, X bar equal to sigma X upon N को, और क्या कह सकते हैं, एक्स बटा एक करके क्रॉस मल्टीप्लाई जब करेंगे इसकी, तो सिग्मा एक्स किसके बराबर हो जाएगा, मीन इंटू एन के। और हमारे को एन की वैल्यू दी हुई है और मीन की वैल्यू दी हुई है, तो हमारे को दिए हुए डेटा के अनुसार सिग्मा एक्स की वैल्यू जो गलत वैल्यू है उस गलत वैल्यू चार हज़ार है। अब इस चार हज़ार में बेटा सबसे पहले हम सही वैल्यू जोड़ लेंगे कि सही वैल्यू क्या आनी चाहिए थी, वो तेईस और चौदह आनी चाहिए थी दो पदों का मूल्य, और उसमें से माइनस कर देंगे जो हमने ले ली है गलत वैल्यू, बत्तीस और इकतालीस ले लिए तो इसको घटा देंगे, तो सही सिग्मा एक्स की वैल्यू आ जाएगी तीन हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये। अब इस सही से सही एक्स बार कैसे कैलकुलेट करेंगे, एक्स बार बराबर correct sigma X upon N, तो वैल्यू रख के जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा forty nine point five five. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा एम्पेरिकल मोड से रिलेटेड था। हमारे से बेटा मिसिंग वैल्यू के बारे में पूछा था, क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। तो बेटा एम्पेरिकल मोड का जो मेथड, जो फॉर्मूला है वो है मोड बराबर three median minus two mean के। इस प्रकार के क्वेश्चन में बेटा देखेंगे कौन सी वैल्यू दो बार दी हुई है।
जैसे यहाँ पे मीन एक बार यहाँ दिया हुआ है और मीन यहाँ भी दिया हुआ है, मोड आपको एक बार दिया हुआ है, मीडियन आपको एक बार दिया, लेकिन मीन जो है दो बार दिया हुआ है। तो यानी कि हमारे को जो करेक्ट फॉर्मूला है इंपीरिकल मोड का, मोड बराबर three median minus two mean, यहाँ पे मिसिंग फ्रीक्वेंसी वाली जो इक्वेशन दी हुई है इसमें मीन दो बार दिया है, तो यानी कि मीन को दो प्रकार हमारे को तोड़ना है और माइनस टू मीन कैसे ला सकते हैं वो देखना है। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन दिया हुआ है उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली मोड बराबर थ्री मीडियन, जो फॉर्मूला है हमारा three median as it is लिख लिया। इस टू मीन को हम दूसरे तरीके से कैसे कैसे लिख सकते हैं, माइनस के थ्री मीन और प्लस का मीन, इन दोनों का जो रिजल्ट आएगा वो कंबाइंड रिजल्ट क्या आएगा, माइनस के टू मीन ही आएगा, क्योंकि माइनस के तीन मीन और प्लस का एक मीन, दोनों को जोड़ेंगे तो माइनस के टू मीन, यानी कि फॉर्मूला ठीक हो जाएगा हमारा, मोड बराबर three median minus two mean. तो इसी को आगे क्या करेंगे, अब देखेंगे मोड बराबर three median minus three mean plus mean. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे बेटा, इस मीन को, ये प्लस का मीन है, इसको तो हमने बाहर की तरफ लिख लिया, प्लस का मीन ऐसे भी लिख सकते हैं, और यहाँ से तीन और यहाँ से भी तीन, इन दोनों जगह तीन तीन है, तीन मीडियन और तीन मीन, तो इसमें से माइनस का तीन हमने कॉमन ले लिया। तो हम क्या कह सकते हैं, माइनस का तीन मीन जब कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, बाहर ब्रैकेट में मीन और माइनस का मीडियन। माइनस का मीडियन क्यों, जब इस माइनस तीन की मल्टीप्लाई मीन में करेंगे तो माइनस का तीन मीन आ जाएगा, ये रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। और माइनस तीन की माइनस मीडियन में मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस प्लस का थ्री हो जाएगा, तो प्लस के थ्री मीडियन, यानी कि ये वैल्यू ठीक आ जाएगी। तो यानी कि अब इस इक्वेशन को सोल्व करने के बाद जो सही वैल्यू निकल के आ रही है, ये देखिएगा आप बेटा, यही वाली वैल्यू निकल के आ रही है फॉर्मूले में, मोड बराबर mean minus three equal to mean minus median, यानी कि मिसिंग वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे, तीन आ जाएगी। माइनस का निशान ऑलरेडी क्वेश्चन में लगा हुआ है ही, तो मिसिंग वैल्यू क्या है तीन, तो आपका जो आंसर आ जाएगा तीन। इस क्वेश्चन को कुछ इस प्रकार से सोल्व करेंगे। बेटर प्रिपरेशन के लिए आप अपनी बुक से और क्वेश्चन को प्रैक्टिस करें। ये जस्ट आपकी हेल्प के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपको एग्जाम में जाने से पहले आपको आने चाहिए। और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को जानने के लिए चैनल से बने रहे, रेगुलर अपडेट प्राप्त करते रहे। आपको आपके एग्जामिनेशन के लिए बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye students.